कि शोएब जमाई के बास मेरे सवाल का जवाब ही नहीं है जामबंत के भाई को अरे पताता हुना मूले पतीर है क्या पता दस तंडे मार के इसका पिछोड़ा लाल कर दे था जी नमस्कार दोस्तो खबरी चोरा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है मैं हाजेरू एको नई डिविट वीडियो के साथ दोस्तो आज की डिवेट वीडियो होने वाले है रिजवान एहमद और सोयब जमाई के बीच में दोस्तो वीडियो बड़ी शांदार होने वाल है अरे तुम्हें तो आता है ना इसलाम को पूछो बताता हूँ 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 बतात नजर से पूछें शोएब बताता हूँ ना क्या अवश्चक था इसको लाना और एक महीला थे तब इसके बारे में पूछा गया रिजवार नहींद 20 सेकिड शोएब जमाई हिजाब या तो वजू को लाएगा या भाजपा को लाएगा या मुनाफिक को लाएगा क्योंकि शोएब जमाई के पास मेरे सवाल का जवाब ही नहीं है जामवंद के भाई को आप लोग भी जामवंद का भाई पकड़के ले आते हैं अरे भाई सीधा सवाल है अरे तुम्हें तो आता है ना इसकर कुरान में है वजू के फराईज और गुसू के फराईज बताता हूँ बताता हूँ मेरे नजर से अगर आप मेरी नजर से पूछेए शोयव बताता हूँ ना अगर मेरी नजर से आप वुछो अरे पछाए रहाएलthen बताता हूँ ना देश को पता चलना चाहिए कि कि अरे बहरूपिया हो तुम जैसे लोग कुछ नहीं पता इसलाम के बारे में और आ जाते हूं या इसलाम के लिए एक सब्सक्राइब किसी को अपनी वक्त पर बात रखी जाए ना इसको अलग मत करिए एक सेकिन और रिजवान आमद टीस सेकिन देन गौर भाटिया आपने बोला बीड़ीपी वाले मुझे मार देंगे रिजवान आमद अमीज भाई मुझे दस लोग धंकी देते हैं मैंने तो होम मिनिश्टर को चिटी नहीं लिखी क्योंकि इसमारे नहीं लिखी क्योंकि मुझे अल्ला पर यकीन है उस मुनाफिक ने और उस कायर ने होम मिनिश्टर से मदद मांगी होगी जिसको अल्ला पर यकीनी नहीं है पहली बात दूसरी बात मुझसे शोईब ने जवाब सवाल का जवाब मांगा था अमीश भाई सवाल का जवाब ये है अगर डॉक्टर सेद रुजवान अहमद देश का गरह मंतरी होता तो शाहिन बाग पर पतलून उतार कर शोईब के पिछवाडे दस गंडे मार के इसका पिछवाड़ा लाल कर देता C.A. के टाइम पर ये है तेरे सवाल का जवाब शोईब ये है तेरे सवाल का जवाब ये चैनल कर खार कर के तेरे पिछवारे बंडे मारे जाए ये सुवर कीचड में लोट रहे क्या इस सुवर कीचड में लोट रहे क्या आई बाग समझवे दोस्तों अगर आपने वीडियो यहां तक देखी है कर दोस्तों अवारे जाए